वास्तु क्या है? भवन में भाव की दिशा, गुनवत्ता और सार्थक्ता का ध्यन है वास्तु कहीं आपका भवन आपको डिस्ट्रेक्ट तो नहीं कर रहा है, कहीं आपकी सोच को डिलीट तो नहीं कर रहा है और मैं वो विधियां दूँगा जिससे तुम्हें देखना आजाएं। वास्त करने योग्य स्थान और कुरुष का अर्थ है उतके अंदर वसने वाली आत्मा। वास्तु कुरुष का लिटरल मीनिंग है विल्डिंग के अंदर का स्पेस। मैंने क्या-क्या ढूंडा? इधर उदर से इंफरमेशन को पिक करके, टेस्ट करके, वेरिफाई करके, क पंच तत्व, कौन सी दिशा में कौन सा तत्व है, ये मैंने ढूंडा वास्तु किसी भी भवन में जैसे आप पांच तत्वों को संतुलित कर देते हो, तो चक्रास भी बैलेंस होने शुरू हो जाते हैं। कि वास्तु इतने बड़े होने का विज्ञान है, कि एक बंद चार दिवारी में भी प्रमात्मा पैदा हो जाता है। तो ये परमतब तक ले जाने का विज्ञान है। जुगाडवाजी का काम नहीं है। जिसका स्पेस कमजोर हो वो आदमी दारू ज़्यादा पीता है, तो इसको फिर कड़वा अथा लगता है। जिसका अर्थ कमजोर हो या इंबैलेंस हो वो मीठा ज़्यादा काता है। जो एलिमेंट इंबैलेंस है, आदमी का उन टेस्ट के प्रती रुझान बढ़ जाता है। मैं रोज फैक्टरियों में मशीने लगवाता हूं और इंडस्टलिस जानता है कि अच्छे कारीगर नहीं मिल। मैं मशीन को ऐसी जगा लगाता हूं कि टॉक का कारीगर आके काम करना। सिंबल्स में ही वो पावर है, परतीकों में वो शक्ती है, परतीक में अपने आप में एक शक्ती है जब एक अकार घटित होता है, that decides its function. कुबेर जी का एट्रिब्यूट क्या है? आपकी योगिता के अनुसार आपको धन देना। अगर इंडियन कॉंटेक्स्ट में आपको प्रेम का बंधन ये देना चाहते हैं, तो दो हंसों का जोड़ा साउथ-वेस्ट में लगाना। वेस्ट-नॉर्थ-वेस्ट में डियर लगा देने से वो अलकस हट जाता है। वॉशिंग मशीन है। वॉशिंग मशीन का फंक्शन क्या है? तो इसकी ideal स्थिति कहा होनी चाहिए? East-South-East में ideal ही होनी चाहिए। और दूसरा option अपन कहां दे सकते हैं? South-South-Wesест में दे सकते हैं। एक एक दिशा में उस मशीन को लगाना है। उसके प्रियोजन को जानके जहां पर quality control करके रखना है highly skilled साउथ वेस्ट में लगेगी जहां जिस machine में highly skilled चाहिए इस प्रकार से अलग-लग दिशाओं के जो attributes हैं उनको क्या functioning perform करने में use करना है इस पे mastery करने से वास्तु शास्तर में mastery होगी अगर आपने east-south-east में खरगोश लगा दिये तो जो networking से result आना चाहिए और networking जो develop होनी चाहिए वो develop होनी शुरू हो जाती है एक ऐसा zone है north-north-east आक साब वहाँ बैठ के किसी को पानी मी पिला दोगे तो आदमी कहेगा साब में ठीक होगे उन natural healing से connect करता है एक zone एक लिए क्या समस्या है उसके लिए एक particular दिशा responsible है महावास्तू कहता है जो pain है जो दर्द है जो तकलीफ है वो दिशा इंगित करती है कि किस दिशा में आपको इलाज करता है We don't believe in Brahmistan जिस भी civilization में central courtyard open है वो civilization हमेशा गुलाम रही है Google करके देखने दो प्रकार का वास्तू होता था एक राजा के लिए और एक प्रजा के लिए प्रजा में जो वास्तू परचलित किया गया वो लोग कभी कोई possibility को explore ना करे इसके लिए central courtyard खाली रखने को कहा गया महा वास्तू प्रोग्रामिंग का वास्तू शास्तर का एक ही प्रियोजन है कि तुम्हें पीडाओं से राहत कैसे जिए वास्तू में भी करता था लेकिन जीड़ो जो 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 system मिला है यहां कमाल का एक सबसे जादा चीज जो अच्छी लगी कि यहां पर हर व्यक्ति देने के लिए तयार बैठा है मैंस इफ यू आइबड़ी वो mentors है यह आचारेस है forget वो लोग यहां तक जितने group के लोग भी हैं they are really in that energy zone कि वो बस बाटना चाहते हैं देना चाहते हैं मैं यूएस से आई हूँ मैं स्पेसिविकली यह कोर्स करने के लिए आई हूँ मुझे क्या पसंद है यह समझ में आ गया और मुझे क्या चाहिए वो समझ में आ गया पर अधे सेम टाइम माइंड में ऐसे क्लारिटी नहीं औरी थी जो मैं आपको बोल रही थी कि मुझे लोगों को हेल्फ करना मैंग्जिन स्टोर करके रखे कुए मुझे भगवत गिदा पता है उसमें है और और भी मिल जाएगा जब धूलोगेगा ओ अच्छा जो सारे आरती वाले बैंक यह हैं Okay One thing I want to tell you, this course is the number one Vastu course throughout the world I would thank you very much for an excellent presentation, teaching to all of us and I would accept that you are my guru from now झाल झाल